आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूँ whatsapp से delete photo wapas kaise laye। दोस्तों whatsapp से delete photo को वापस लाने के लिए आपको करना क्या है, अगर दोस्तों आपको भी आपके whatsapp से फ़ोटो डिलीट हो गया हुआ है और दोस्तों whatsapp का कितना भी पुराना फ़ोटो हो आप उसे वापस लाना चाहते हैं और आपको मालूम नहीं है किस प्रकार से लाया जाता है, तो आज आपको गलती बिल्कुल भी नहीं करना है। वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखना है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को इसी के बारे में बताने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों बिना कुछ देरी के हम करते हैं वीडियो को स्टार्ट। उससे पहले आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि इसी तरह की अच्छे अच्छे टॉपिक आपके पास लाता रहूँगा। whatsapp से delete photo wapas लाने के लिए आपको करना क्या है, आज मैं आपको तीन ऐसा ट्रिक बताने वाला हूं, अगर उसे आप फॉलो करते हैं तो यहाँ पे आप अपना whatsapp का पुराना से पुराना delete photo को आप वापस यानी रिकवर कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपना वीडियो को ध्यान से देखना है और दोस्तों यहाँ पे वीडियो को लाइक जरूर कर देना है। अब सबसे पहला ट्रिक तो यह है दोस्तों, कई बार होता क्या है कि हमारा जो whatsapp है वो यहाँ पे हम कोई भी फ़ोटो यहाँ पे डाउनलोड करते हैं। अब दोस्तों ये हमारा फ़ोटो है, अब दोस्तों गैलरी से दोस्तों ये हमारा फ़ोटो डिलीट हो गया हुआ है, जैसे कि मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। इसे हम यहाँ से डिलीट कर देते हैं। तो दोस्तों इस फ़ोटो को अब हम वापस नहीं ला सकते हैं, तो इसको वापस लाने के लिए सबसे पहला ट्रिक तो ये है, फिर से आपको वही whatsapp में आ जाना है। और दोस्तों whatsapp का ये नया फीचर है दोस्तों, अगर आपने अपडेट नहीं किया तो whatsapp को अपडेट कर लीजिए। उसके बाद आपको सिंपली करना क्या है, उसी whatsapp में आ जाना है, चैट में आ जाना है, जिसने आपको फ़ोटो भेजा है वहाँ पे फिर से आपको डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा। आप जैसे ही इसे डाउनलोड कीजिएगा तो फिर से ये फ़ोटो आपके गैलरी में आ जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये ट्रिक दोस्तों किसी किसी फ़ोन में वर्क करता है और दोस्तों किसी किसी फ़ोन में वर्क नहीं करता है। और दोस्तों यहाँ पे इस ट्रिक से काफ़ी लोगों को यहाँ पे फ़ोटो वापस भी आ चुका है और दोस्तों काफ़ी लोगों का वापस नहीं आया हुआ है। तो यहाँ पे दूसरा ट्रिक ये है दोस्तों, उसके लिए आपको एक छोटा सा एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा, जिसका लिंक हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा। उस एप्लीकेशन को ओपन करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा फर्स्ट नंबर में, इस पे आपको सिंपली क्लिक करना है और यहाँ पे क्लिक करते ही आपका जितना भी फोटो रहेगा वो सारा का सारा यहाँ से रिकवर हो जाएगा। अब दोस्तों आपको यहाँ पे आपका वाईफाई चाहिए, नेट रहेगा, तभी यहाँ से आप वापस इस फोटो को ला सकते हैं। तो दोस्तों दूसरा तरीका ये है, आप दोस्तों यहाँ से आप वापस लाने के लिए सबसे पहले आपको इस पर क्लिक करना है। जिस भी फोटो को वापस लाना है उसको आपको सेलेक्ट कर लेना है और रिकवर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे सेकेंड नंबर वाला ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। और दोस्तों यहाँ पे आपको अपना फाइल को चॉइस कर लेना है, कौन से फाइल में आप फोटो को लाना चाहते हैं। तो हम यहाँ पे इसे ऐसे ही रहने देते हैं और किसी भी फाइल में हम वापस ले आते हैं। सिलेक्ट वाला बटन पे क्लिक करना है। तो दोस्तों यहाँ पे आपका फोटो वापस आ चुका है। चलिए मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। देख सकते हैं ये फोटो हमारा वापस आ चुका है, आप जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं। दूसरा तरीका तो ये है दोस्तों, ये ट्रिक भी किसी किसी फ़ोन में वर्क नहीं करता है। तो दोस्तों आपको घबराना बिल्कुल भी नहीं है। लास्ट में जो आपको ट्रिक बताने वाला हूँ वो काफ़ी मज़ेदार, काफ़ी यूजफुल होने वाला है आप लोगों के लिए। तो सबसे पहले तो मान लीजिए आपको यहाँ पे आपके गैलरी से जो फोटो है वो यहाँ पे डिलीट हो चुका है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने यहाँ पे डिलीट कर दिया है। अब दोस्तों हम whatsapp से भी यहाँ पे डिलीट कर देते हैं, ठीक है। हम यहाँ पे whatsapp से भी इस फोटो को डिलीट कर देते हैं कुछ इस प्रकार से।
अब दोस्तों हम चाहते हैं इसे वापस लाने के लिए, तो इसे आप वापस लाने के लिए आपको करना क्या है, आपको सिंपली गैलरी वाले ऑप्शन को ओपन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे एल्बम वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और उसके बाद सबसे नीचे आ जाना है और यहाँ पे ट्रांसबिन का ऑप्शन दिख जाता है। अगर ये ऑप्शन यहाँ पे नहीं है तो थ्री लाइन पे क्लिक कीजिए ऊपर की साइड में और यहाँ पर भी आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों आपको यहाँ पे क्लिक करना है ट्रांसमिट वाले ऑप्शन पे। उसके बाद दोस्तों आपका जितना भी फोटो डिलीट हुआ फोटो रहेगा वो यहाँ पे रिकवर हो जाएगा। तो दोस्तों रिकवर करने के लिए इस पर आपको सिंपली क्लिक करना है और यहाँ पे रीस्टोर का बटन पे क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पे आपका जो फोटो है वो सारा का सारा फोटो रिकवर हो चुका है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा whatsapp से दो फोटो भेजा गया था, तीन फोटो यहाँ पे आ चुका है। तो कुछ इसी प्रकार से दोस्तों आप जो है whatsapp का पुराना से पुराना delete photo को आप वापस ला सकते हैं। वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।